श्री गणेशाय नमः। नमस्कार मित्रों, स्वागत करती हूँ मैं आप सभी का आपके अपने चैनल GYAN GANGA में। हिंदू पंचांग के अनुसार यदि किसी माह की सप्तमी तिथि को रविवार का दिन पड़ता है तो उस दिन को भानु सप्तमी के पर्व के रूप में मनाया जाता है। 12 जुलाई 2020 को भानु सप्तमी है। इस दिन भगवान सूर्य की आराधना विधि विधान से की जाती है। सूर्यदेव के आशीर्वाद से व्यक्ति के सभी पापों और दुखों का नाश होता है। व्यक्ति वर्ष भर आरोग्य जीवन और धन प्राप्त करता है। भानु सप्तमी के दिन सूर्यदेव को जल देने से याददाश्त अच्छी होती है और मन एकाग्र रहता है। तो चलिए जानते हैं क्या है पूजन विधि भानु सप्तमी की और क्या है इसका महत्व। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी व्रत एवं त्योहारों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि आपको मेरे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूले। तो चलिए शुरू कर लेते हैं आज का वीडियो। शास्त्रों के अनुसार भानु सप्तमी के पर्व को सूर्य ग्रहण के समान प्रभावकारी माना गया है। इसमें जप, होम, दान आदि करने पर उसका सूर्य ग्रहण की तरह अनंत गुना फल प्राप्त होता है। सूर्य प्रत्यक्ष देवता है। उनकी अर्चना से मनुष्य को सब रोगों से छुटकारा मिलता है। जो नित्य भक्ति और भाव से सूर्य नारायण को अर्घ देकर उन्हें नमस्कार करते हैं, वो कभी भी अंधा, दरिद्र, दुखी और शोकग्रस्त नहीं रहता। इस दिन भगवान सूर्य नारायण के निमित्त व्रत करते हुए उनकी उपासना करने से अत्यधिक पुण्य प्राप्त होता है। रोज भगवान सूर्य को जल चढ़ाने से बुद्धि का विकास होता है और मानसिक शांति मिलती है। भानु सप्तमी के दिन सूर्य की पूजा करने से स्मरण शक्ति में वृद्धि होती है। इस एक दिन ही पूजा से ब्राह्मण सेवा का फल मिलता है। सूर्यदेव की आराधना करने से सदैव शरीर स्वस्थ रहता है। इस दिन दान का भी महत्व होता है। ऐसा करने से घर में लक्ष्मी का वास होता है। अच्छे स्वास्थ्य के लिए, लंबी आयु के लिए, अपना यश बढ़ाने के लिए, अकाल मृत्यु पर विजय प्राप्त करने के लिए भानु सप्तमी के दिन सूर्यदेव को जल अर्पित करना काफी शुभ माना जाता है। भानु सप्तमी की पूजन विधि इस प्रकार है। सप्तमी तिथि को प्रातःकाल स्नान आदि से निवृत्त होकर स्नान के बाद स्वच्छ वस्त्र धारण करें। अब पूजा स्थान पर पूर्व या उत्तर दिशा में मुख करके बैठे। उसके बाद सूर्य देव का लाल चंदन, अक्षत, लाल फूल, धूप, गंध आदि से विधिवत पूजा करें। उसके पश्चात कपूर या गाय के घी वाले दीपक से आरती करें। अब तांबे के स्वच्छ पात्र में गंगा जल मिश्रित जल ले, इसमें अक्षत, लाल फूल और लाल चंदन शामिल कर ले। उसके बाद सूर्यदेव को अर्घ दे और इस दौरान ओम सूर्याय नमः मंत्र का जाप करें। भानु सप्तमी के दिन हो सके तो भोजन में नमक का सेवन ना करें।
तो ये थी जानकारी भानु सप्तमी व्रत की। मेरी वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।